असिम रियास को बिग बॉस सीजन 13 ने रातो रात बना दिया था स्टार, वो मौडल, आक्टर और बहुत ही जादा उनकी जो परसनालिटी है वो हटकर है, वो सब के चहेदे बन चुके हैं लेकिन क्या आपको पता है, जितना वो अपने करियर को लेकर सुर्ख्या नहीं बटोरते, उतना जादा वो टॉक ओफ दटाउन बने रहते हैं, अपने डेटिंग रिलेशनशिप्स को लेकर दर असल हम सब जानते हैं, बिग बॉस सीजन 13 के घर के अंदर ही असिम की मुलाकात हमानशी खुराना से हुई, सालों तक दोनों का अफेर चला, लेकिन अभी बीते साल आप कह सकते हैं, लगबग 6 महीने पहले दोनों ने ब्रेक अप कर लिया, वो भी धरम को यूनो टार्गेट करते हुए, कि धरम की वज़े से, अलग अलग धरम की वज़े से, दोनों ने अलग होनी का फैसला लिया, असम रियाज मुस्लिम है, तो हमानशी खुराना है, हिंदू और ऐसे में, दोनों अब एगूसे से अलग हो गए है, पर ब्रेक अप के 6 महीने बाद लग रहा है कि असम को हो गया है, फिर से प्यार, जी हां, असम की जंदगी में आ गई है, नई हसीना, कौन ही ये हसीना, फिलाल इस पर बना हुआ है, सस्पेंस, जी हां, असम रियाज ने एक फोटो अपने इंस्टाग्राम पर पोस्ट की है, जिसमें वो मिस्ट्री गर्ल के साथ नज़र आ रहे है, मिस्ट्री गर्ल का हाथ थामे नज़र आ रहे है, असम रियाज अतन टाइम स्पेंट करते नजर आ रहे हैं उससे तो ऐसा ही लग रहा है कि दोनों के बीच में गजब का प्यार है और दोनों एक दूसरे का साथ पाकर बहुत जादा खुश भी है हाला कि मैं आपको बताना चाहती हूं असम ने इस फोटो को पोस्ट करके लिखा था कि जिन्दगी लाइफ मस्ट गो आन यानि कि जिन्दगी चलती रहती है और इस चीज से कही न कहीं ऐसा लग रहा था कि असम अब अपनी लाइफ में हिमानशी से ब्रेक अप के बाद मूव आन कर चुके हैं बट अभी तक उन्ह अपने पोस्ट की है यह कोई उनका आने वाला प्रोजेक्ट हो कैसार का वीडियो जरूर बताईए इस वीडियो में इतना ही